लड़की जैसे ही अपने रूम में आती है, वैसे ही डॉल एक हथौड़ा उठाकर मिरर को तोड़ देती है, जिसे देख लड़की बहुत घबरा गया और धीरे धीरे उसका पैर प्लास्टिक का बन जाते हैं। वो डर के मारे रेंगते हुए वहाँ से भागने लगा, पर तभी अचानक से डॉल उसके सामने आ जाती है। लिली जल्दी घर से बाहर निकलने के लिए दरवाजे की ओर बढ़ती है, लेकिन तभी उसका हाथ भी प्लास्टिक का बन जाता है और थोड़ी देर में लड़की पूरी प्लास्टिक की बन जाती है। उसके बाद चुड़ैल यहाँ पर आती है, जो पहले एक डॉल थी। उसने लड़की को डॉल बनाकर उसकी जगह ले ली है और अब ये डॉल लड़की बनकर उसके परिवार के साथ रहने लगती है। लेकिन लड़की के भाई को इस पर शक हो जाता है कि यह इसकी बहन नहीं है। इसकी बहन अब एक डॉल बन चुकी है, जिसकी आंखों से आंसू निकलते हैं, तो चुड़ैल उसके आंसू साफ करके उसको कचरे में फेंक देती है। अगले दिन इसका भाई अपनी बहन को कचरे में देखकर समझ जाता है कि ये डॉल नहीं बल्कि इसकी बहन है, और यह बात लड़का अपनी माँ को भी बता देता है, लेकिन तभी चुड़ैल भी यह सब देख लेती है और वहां से भाग जाती है। दोस्तों, आपको क्या लगता है ये लड़का अपनी बहन को वापस पहले जैसा कर पाएगा या फिर नहीं? Comment for part two.